प्रत्यक्षी गंशाम सोलंकी ने जीत हासिल की प्रत्यक्षी गंशाम सोलंकी ने 150 से अधिकमतों में जनपत सदस्य में जीत हासिल की है जिसमें गंशाम सोलंकी ने पूर्व सरपंच कोहरा कर ये बड़ी जीत हासिल की है 150 से अधिकमतों से ये जीत हासिल की है जनपत सदस्य गंशाम सोलंकी पूर्व में दो बार सरपंच पत के लिए प्रत्यक्षी भी रह चुके है जिसमें वो पूर्व से असफल रहे वहीं फिर भी उन्होंने हार न मानते हुए इस बार फिर अपनी किसमत आजमाई और जनपत सदस्य के लिए अपनी लड़ाई लड़ी अपनी जीत हासिल की वहीं कॉंग्रेस कारिकरताओं ने जीत की बधाई दी साथ ही ग्राम में नगर में नगर के अगरवाल समाज में म्रत्य होने पर नगर में कॉंग्रेस कारिकरताओं ने जश्न न मनाते हुए शांती प्री रूप में खुशी जाहिर कर जीत की एक दूजे को बधाई दी मही कारिकरताओं ने जनपस सदस गंशाम सोलंकी को कंधो पर बैठा कर रद्य भी किया मही दीजे की थाप नहीं रही नहीं डोलताशे नजर आए जनपस सदस गंशाम सोलंकी का कहना है नगर में अगर गमी है तो हमारे घर की गमी मानी जाएगी इसको लेकर हमने आज कोई जश्न नहीं बनाया है नगर में मही आसपास के शेत्रों में कारिकरताओं ने बाइक रेली निकाल वो आतिश बाजी के साथ जश्न मनाया है और एक दूसरे को बधाई दे मूमीठा किया है मही परूपा टक में आज कॉंग्रेस कारिकरताओं ने पुनरूप से सन्नाटा रहा नहीं उन्होंने कोई जश्न म झाल, झाल, झाल